आप जानते हैं कि यह आदमी जिसका नाम है Daniel Raj आपके बीच में ट्रांसलेशन को Study करता है, हिस्ट्री को Study करता है, उसके बाद सारी बातों को जांच कर और बिल्कुल कॉन्टेक्स्ट में पुस्तकों का अध्ययन, और साथ ही साथ अगर कोई टॉपिक है या कोई विषय है उसको भी बारीकी से अध्ययन करने के बाद आपके बीच में यहां पर फ्लैश करता है, यानी कि आपके बीच में रखता है। साथ ही साथ यह भी बता दो, अगर मैं डंके की चोट पे बोलता हूं कि जिसको 18 पता है 17 मत सिखाओ, मैं इसलिए कहता हूं क्योंकि ऐसी तैयारी के साथ आपके बीच में आता हूं। ओके Daniel भाई, क्या यह घमंड है? जी हां, बिल्कुल घमंड है। किसका? वचन का। मुझे इस पुस्तक का घमंड है और मुझे घमंड है इस बात का कि परमेश्वर के वचन को मैं समझ पा रहा हूं आत्मा के द्वारा, और जो कुछ मुझे समझ आती है वचन के कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से आत्मा की अगुवाई में, मैं उसको आपके बीच में रखता हूं, और उसी कड़ी में आज ये बातें आपको दी जा रही है। तो मैं चाहता हूं, मैं चाहता हूं, वाईफाई आया, ओके, मैं चाहता हूं आप लोग बिल्कुल तैयारी के साथ उत्साहित होकर इन बातों को आज आप सीखेंगे। एक ऐसी पुस्तक जिसको कहते हैं the book of Hebrew, जिसका आज पहला अध्याय आपके बीच में होने जा रहा है। दूसरा चैप्टर अगले हफ्ते होगा, तो आज एक ही चैप्टर है। तो मैं चाहता हूं कि आपके बीच में इसकी अध्ययन शुरू करो। Are you ready for this? जी, एक अच्छी ताली बजाकर हम परमेश्वर को धन्यवाद देंगे। जी हाँ, सभी सभी सभी, और जितने जुड़ रहे हैं, फिर से कहना चाहता हूं, आप कहां से हैं देख रहे हैं वो बिल्कुल आप लोग जो हैं लिखेंगे उसको ना। दोस्तों, इसके पहले कि मैं पुस्तक का अध्ययन करवाऊं, लिखा है कि लेकिन पहले कुछ ज़रूरी बातें आपके बीच में रखना चाहता हूं। इस पुस्तक को लिखा है कि यह पुस्तक लिखी गई थी बिफोर 70 एडी। जी हां, आपने बिल्कुल ठीक देखा आपके स्क्रीन के ऊपर यह पुस्तक लिखी गई थी बिफोर 70 एडी। अब इसका कनेक्शन क्या है मैं आपको बता देता हूं। लिखा है क्योंकि मंदिर 70 एडी में गिराया गया था, यानी कि 70 एडी तक यहूदी, शब्द को पढ़ लो, यहूदी उस मंदिर में जिसको सुलेमान ने बनाया था ऑफरिंग चढ़ाते थे, सैक्रिफाइस करते थे, बलिदान करते थे। आपको बता दूं, यह वही मंदिर है जिसको जब चेलों ने कहा मत्ती 24 में कि देखो कितना सुंदर है, देखो कितना भव्य है, तब यीशु ने कहा था कि इसका एक एक पत्थर तोड़ा जाएगा, इसकी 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 खूबसूरती है, इसकी प्रतिमा तहस नहस की जाएगी, क्योंकि यीशु को पता था। और जब यीशु बात कर रहे थे तब दौर चल रहा था 33 एडी का या 30 एडी का, तो ठीक 40 साल के बाद यह मंदिर रोम, रोम की सरकार के द्वारा इसको तहस नहस किया गया था। तो सेक्रीफाइस यीशु के बलिदान के बाद भी इस मंदिर में होते थे। बहुत ध्यान से सुनना होगा, यह आदमी Study कर कर बैठा है इसलिए आपसे कह रहा है, बहुत ध्यान से सुनना होगा। जितने फेसबुक और यूट्यूब पर है, मैं आप सभी को बता दूं कि सेक्रीफाइस यहां होते थे। आपको एक और चीज बता दूं कि जब यीशु ने कहा उस क्रूस के ऊपर, गोलगोथा के पहाड़ के ऊपर, it is finish, ये पूरा हुआ, उसके बावजूद मंदिर का पर्दा उस वक्त के जो महायाजक थे, उस वक्त के जो लोग थे, उन्होंने प्रत्यक्ष रूप से आंखों से देखा था कि मंदिर का पर्दा ऊपर से नीचे तक फट रहा था। जैसे ही यीशु ने अपने प्राण को त्यागा, वैसे ही मंदिर का पर्दा ऊपर से नीचे तक फटा। उसके बावजूद सैक्रिफाइसेस चढ़ाए जा रहे थे, एनिमल्स सैक्रिफाइसेस चढ़ाए जा रहे थे, जानवरों के बलिदान किए जा रहे थे, लहू बहाने का कार्य वहां चल रहा था। तो तब जाकर मैंने इसको हाईलाइट इसलिए किया हूं कि सैक्रिफाइसेस 70 एडी तक भी चल रहा था। अब इसकी विशेषता क्या है आगे रखूंगा, लेकिन बहुत लोग कहते हैं कि इस पुस्तक को लिखा किसने है। तो Bible के जितने सो कॉल्ड तब भी और अब भी जो स्कॉलर माने जाते हैं या मसीह की जिसको हम कहते हैं ना इतिहास की जानकारी रखते हैं, तकरीबन लोगों का मानना है कि इसका लेखक पौलुस होगा। और मैं भी इसको मानता हूं। मैं इसलिए कहता हूं क्योंकि पहली बात, इसका लेखक कौन है उसने खुद को यहां पेश नहीं किया। उसकी कई वजह हो सकती है, एक वजह बता देता हूं। वजह यह है कि यह पुस्तक जब लिखी जा रही थी वहां यहूदी मौजूद थे, मंदिर अभी तक नहीं गिराया गया था। साथ ही साथ सताव रोम की सरकार से भी था, सताव बाहर से भी था, दूसरे लोगों से भी था, सताव यहूदियों से भी था। पौलुस उसमें से एक आदमी है जो खुद यहूदी होकर उस वक्त की कलीसिया को, जिसको हम कहते ईसा मसीह के शिक्षा को लेकर प्रचार करने वालों को, ये बांध बांध कर उनको मौत की सजा सुनाता था या उनको मौत देता था, यह आपको पता होगा।
तो जिसके चलते लेखक ने इस पुस्तक को जिसके लिए लिखा है वो एक बहुत बड़ा यहूदी जूइश कम्युनिटी को लिखा था उसने। और वो कौन से जूइश थे मैं वो भी रखूँगा, लेकिन अभी से बता देता हूँ, मेसियानिक जूइश को लिखा था, जो यीशु को मान चुके थे, यीशु पर विश्वास कर चुके थे कि यीशु ही है जिसकी प्रोफेसी यशायाह ने, जिसकी प्रोफेसी ओल्ड टेस्टामेंट मूसा से, जिसकी प्रोफेसी Daniel नबी के द्वारा, जिसकी प्रोफेसी माइनर प्रॉफिट, जितने बारह माइनर प्रॉफिट्स हैं उन सभी के द्वारा वो मान चुके थे कि ये यीशु है। अगर इसका लेखक Paul है तो उसने इसको सीक्रेट रखा होगा। वजह क्या थी? क्योंकि Paul कई बार कह चुका है कि मेरे क्लेश को तुम बढ़ा मत दो, जिसके चलते वो कुछ बातों को उजागर नहीं करता था। किसी का कहना है, कुछ स्कॉलर्स का कहना है कि इसका लेखक अपोलोस हो सकता है, अपोलोस। और किसी का ऐसा मानना है, बहुत कम संख्या उनकी, बरनाबास। बट मैं इसको मानता हूँ कि इसका लेखक Paul होगा। एनीवे, मैं चाहता हूँ कि यहाँ तीन तरह के यहूदियों से आपकी पहले परिचय करा दूँ। पहला, कुछ तो पक्के यहूदी थे, मूसा वाले, जो बिल्कुल कट्टर थे, रूढ़िवादी थे, और उनको बड़ा चिढ़ था कि ईसा मसीह का प्रचार, यशुआ का प्रचार कैसे कर सकते हैं ये लोग। यह ग्रुप था। दूसरा, वो ऐसे लोग थे कि यहूदी भी थे और मसीह में भी थे, तो जिसको कह सकते हैं कि इनका पैर एक मसीह में भी था और दूसरा पैर अपने पुराने रीति रिवाज यहूदी में भी था। आज भी ऐसे लोग हैं, आपको पता है, मसीह में तो आ जाते हैं लेकिन अंदर भी हैं और बाहर भी हैं। और जिसका जिक्र यीशु कर चुका है कि ना तो तुम ठंडे हो ना तो तुम गुनगुने हो, तुम बीच में हो, ना ठंडे ना गर्म, गुनगुने हो, बीच में हो। एनीवे, तीसरा ग्रुप, कुछ पूरी तरह से यहूदी मत से बाहर आ चुके थे, जिसको कहते हैं मेसियानिक जूइश। तो यहाँ पर टोटल तीन प्रकार के यहूदियों को मैंने आपका जिक्र, आ, रख दिया है आपके बीच में। एक पक्के वाले, दूसरे बीच वाले और तीसरे पूरी इस तरफ वाले। इसका मतलब है कि यीशु में पक्के वाले। ना दोस्तों, एक व्यक्ति से आपकी मुलाकात कराता हूँ और उसका नाम है शिमोन हत्ज़दिक। शिमोन हत्ज़दिक, इसने एक पुस्तक लिखी थी जिसकी पुस्तक का नाम है योमा। एक पुस्तक है योमा 39b। मैं चाहता हूँ कि ये जो नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे, आप उसको जाकर गूगल में, विकीपीडिया में आप इसको पढ़ सकते हैं। योमा 39b एक राबी था या रबाई था, जिसको हम कह सकते हैं, एक रबाई था जो उस वक्त में यीशु के क्रूसिफिकेशन के बाद, यीशु के क्रूस पे चढ़ाए जाने के बाद और जब यीशु असेंशन हो चुके थे, यानी उठा लिए गए थे, उसके बाद लगातार 40 साल से यह व्यक्ति जिसका नाम है शिमोन हज़दिक, ये उस वक्त का हाई प्रीस्ट था, और इसके सेविकाई के दरमियान मंदिर में कुछ तीन घटना घटी। इसकी आर्टिकल यहाँ पे रखी है, आप बाद में पॉज करके पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आपके लिए यहाँ पर पढ़ देना चाहता हूँ कि during the last 40 years before the destruction of the temple, the lot, lot मतलब लॉटरी, एक चिट्ठी डाली गई, लॉटरी डाली गई फॉर the Lord, मतलब ब्रैकेट में आप देख सकते हैं प्रभु के लिए लिखा है कि did not came up in the right hand. कौन? एक बकरा जो हमेशा राइट साइड में आता था यीशु के क्रूसिफिकेशन के पहले। कौन सा बकरा मैं अभी रखने जा रहा हूं वचन को, लेकिन पहले इसको कंप्लीट कर देते हैं। लिखा है कि did not came up in the right hand nor did the crimson coloured strap become white. एक कपड़ा होता था वो भी रखूंगा, वो सफेद नहीं हुआ। यीशु के पहले वो सफेद होता था, मैं आपको रखूंगा तो बता दूंगा। Nor did the western most light shine and the doors of the हेक, ब्रैकेट में temple, would open by themselves. भारी दरवाजा जिसको कई लोग एक साथ धक्का मारते थे तब खुलता था, लेकिन पहले वो खुद खुल जाता था। लेकिन जब से यीशु क्रूस पे मरा ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो ये चित्र देख लीजिएगा, लेवी व्यवस्था उसका 16 का 8 में लिखा है कि हारून दोनों बकरों पर चिट्ठियां डाले, एक चिट्ठी यहोवा के लिए यानी कि राइट साइड में, और दूसरी अजाज़ेल के लिए होती है जिसको छोड़ दिया जाता था जंगल के अंदर। और ऊपर आप वहां देख सकते हैं कि कपड़ा जब सेक्रीफाइस होता था एनिमल्स का, खास करके इस बकरे का, राइट साइड वाले का, तो जो कपड़ा होता था वो पूरी तरह से लहू लुहान होता था। लेकिन जब वो अति पवित्र स्थान में ले जाते थे उसके लहू को, तो कपड़ा पूरी तरह से सफेद होकर बाहर आता था, कुछ ऐसे। लेकिन यीशु के क्रूस पे चढ़ाए जाने के बाद से 33 एडी के बाद से 70 एडी तक ना तो बकरा, मैं रख दे रहा हूं, ना तो बकरा राइट साइड में आया, ना सफेद कपड़ा जो लहू लहू लुहान हो जाता था वो वैसा का वैसा ही रह गया, सफेद नहीं हुआ, ना तो लाइट जली जो कि जलती थी अपने आप से, और वो दरवाजा खुलता था अपने आप से, नहीं खुला। अब आप सोच के देखिए, कि उस वक्त जब यहाँ पे यहूदी अर्पण करते जा रहे हैं, लेकिन किसी प्रकार का वो कपड़ा सफेद नहीं हुआ लगातार 40 साल तक, लेकिन सेक्रीफाइस चलते गए। तो लेखक जब इसको लिख रहा था या लिख रहा है तो उसको पता है कि वो क्या लिख रहा है। तो इब्रानियों की किताब 1 से लेके 13 चैप्टर तक आपको यह समझना होगा। बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत डीप है और बहुत कुछ सीखने लायक है। मैं चाहता हूं आपके बीच इन बातों को रखूं। तो दोस्तों, आपको अभी तक कैसे लगा? क्या इसके पहले आपने कभी यह सुना था? क्या इस व्यक्ति के बारे में आपने पहले कभी सुना था? I don't think so. अगर सुना था, प्रेज God. अगर नहीं सुना है, आज ध्यान दीजिएगा। तो जिसके चलते आपको मैं ये क्लियर कर चुका हूं, लेखक ये पुस्तक मेसियानिक जूश को लिखता है और उनको उत्साहित करता है कि तुमने जो रास्ता पकड़ा है मसीहा का, वो सही है। जिस रास्ते पे तुम चल रहे हो वो सही है, इससे पीछे मत हटो। बार बार आपको ये पुस्तक में आपको पढ़ने मिलेगा जैसे जैसे हम आगे जाएंगे। यूट्यूब पर अभी कितने लोग जुड़ गए हैं? ओके, तो 350 यूट्यूब पर, 200 फेसबुक पर। मैं आप 500 लोगों का welcome करता हूं यहां से आगे सीखने के लिए। Are you ready for this? चलिए आगे बढ़ते हैं। लेखक यीशु को इन सब से बढ़कर बताता है इस पुस्तक में। किससे? पहले भविष्यवक्ताओं से बढ़कर, और वो चैप्टर 1 में है। स्वर्गदूतों से बढ़कर, वो चैप्टर 1 और 2 में है। मूसा से बढ़कर, वो चैप्टर 3 में है। यहोशू से बढ़कर यीशु को बताता है, चैप्टर 4 में है। महायाजकों से बढ़कर, हाई प्रीस्ट से बढ़कर, चैप्टर 5 से लेकर चैप्टर 9 तक में। और आखिरी में तंबू टबरनैकल से भी बढ़कर, जो उस वक्त में मूसा ने बनाया था, चैप्टर 9 में। तो यीशु, अगर कोई मेरा मुस्लिम भाई देख रहा है, आपको दिक्कत है ना कि यीशु मसीह God कैसे हो सकता है? मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आज इस किताब की अध्ययन मेरे साथ कर लीजिए। और जितने वो लोग हैं जो किसी ना किसी तरीके से मुसलमानों के, नॉट सब, कुछ सो कॉल्ड जो बहुत ज़्यादा खुद को ज्ञानी समझते हैं, आप लोगों से सवाल करते हैं, ये अध्ययन, इस पुस्तक का अध्ययन आपको मदद करेगा उनको जवाब देने के लिए। चलिए आज की पहली अध्याय शुरू करते हैं। मैं चाहता हूं कि ये वचन 1 और 2 को पहले हम पढ़ लेते हैं। अध्याय नंबर 1, चैप्टर नंबर 1, वर्स 1 एंड 2 लिखा है कि पूर्व युग में परमेश्वर ने बाप दादाओं से थोड़ा थोड़ा करके भांति भांति से भविष्यवक्ताओं के द्वारा बातें कर इन अंत के दिनों में हमसे, ब्रैकेट में यीशु लिखा है मैंने, हमसे पुत्र के द्वारा बातें की, जिसे उसने, ब्रैकेट में पिता ने, सारी वस्तुओं का वारिस ठहराया और उसी को, यानी कि यीशु को, उसी यीशु के द्वारा उसने, यानी पिता ने सारी सृष्टि की रचना की है। वाह। <laughs> तो सबसे पहले आप जब इसको पढ़ते हैं, अभी तक आपने इब्रानियों किताब को अगर पढ़ा होगा, the book of Hebrew को, तो आपको पढ़ने के वक्त में ये लाइन पहले मिली होगी कि पूर्व युग में। तो ये किसको लिख रहा है? यहूदियों को, क्योंकि बाप दादा या बाप दादों, ये जो लैंग्वेज है ना, ये सबको नहीं समझ आएगी, ये सिर्फ यहूदियों को ही समझ आएगी। और वो बाप दादों की जरा कुछ फोटो मैं रख दे रहा हूँ, बाप दादों, भविष्यवक्ताओं और पुत्र, आप जरा चित्र देख लीजिएगा। यहाँ पे आदम है, यहाँ पे नूह है, यहाँ पे हनोक है, यहाँ पे आपका क्या कहते हैं अब्राहम है, इसहाक है, याकूब है, जोसेफ है, Moses है, वो सारे के सारे प्रॉफिट्स हैं, किंग्स हैं, और वो सारे के सारे जॉन the Baptist तक के सेवक। तो वचन क्या कहता है? पूर्व युग में आदम से लेकर जॉन the Baptist तक परमेश्वर पिता ने, एलोहिम ने उन लोगों के द्वारा लिखा है, थोड़ा थोड़ा करके बात की। अब इसको थोड़ा सा हाईलाइट करेंगे, थोड़ा थोड़ा को मैं चाहता, लिखा है थोड़ा थोड़ा और भांति भांति से भविष्यवक्ताओं के द्वारा बातें की। बहुत ध्यान से सुनना होगा। जब हम ओल्ड टेस्टामेंट को पढ़ते हैं, खास करके 39 बुक्स को और मूसा की 5 किताबों को, तो खास करके जुविश तुम, खास करके मुस्लिम्स तुम, खास करके हिंदुओं तुम, खास करके वो सारे के सारे स्कॉलर्स जो कहते हैं कि देखो इनके Bible में कितना एरर है, देखो इनकी Bible इनकम्प्लीट है, देखो इनकी Bible में पूरी बातें नहीं है। तो मैं आपको आज बता दूं, इस लाइन को पढ़ लीजिए। लिखा है कि पूर्व युग में परमेश्वर ने बाप दादाओं से थोड़ा थोड़ा बात किया, पूरा नहीं। भांति भांति से बात किया, पूरा नहीं। कहता है कि उनसे बात किया। तो जब भी आप ओल्ड टेस्टामेंट को पढ़ते हैं तो आप अपने दिमाग से नहीं पढ़ना है, आप अपने तरीके से अगर इसमें क्वेश्चन पूछोगे कि आंसर यहां से ऐसा मिले तो भैया नहीं मिलेगा। Daniel भाई, तो फिर प्रूफ कैसे होगा कि सही क्या है गलत क्या है? आपको किसने कहा कि आपको प्रूफ करने की जरूरत है? आपको किसने कहा कि जब तक प्रूफ नहीं होगा आप कोई नतीजे पर मत आओ? मत आओ ना नतीजे पे, और मत आओ ना कंक्लूजन पे। आपके बीच में रास्ता रखा गया है, आपको बीच में समझाने के लिए बातें रखी गई हैं।
आपका, आपका दिमाग जो है ना, कुछ लोगों का, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ लोगों की बात कर रहा हूँ, उनको ऐसा लगता होगा कि यहाँ ये आंसर होना चाहिए, वहाँ वो आंसर। एग्जाम्पल के तौर पे आदम को पता था, माफ करना, परमेश्वर को पता था आदम पा-, फल खाएगा, गलती करेगा, तो परमेश्वर ने वो पेड़ वहां क्यों रखा? तो फिर इसको पढ़ो, लिखा है कि थोड़ा थोड़ा और भांति भांति से बात किया, थोड़ा थोड़ा, कंप्लीट नहीं लिखा है। और क्यों नहीं लिखा है? रोमियो की किताब उसका नौवां अध्याय कहता है हम होते कौन हैं, हम मट्टी के बर्तन होते कौन हैं, हम मट्टी से बने हुए इंसान होते कौन हैं। उस सृष्टिकर्ता पॉटर्स जिस, जिसको कुम्हार कहते हैं, उससे प्रश्न करने के लिए कि तूने हमको ऐसा क्यों बनाया। हमारी औकात है? हमारी कोई औकात नहीं है उसके सामने ऐसे सवाल करने की। तो जितना लिखा है ना, चुपचाप सुना करो। आपको नहीं सुनना है, <laughs> just leave, tata bye bye नमस्ते। दूध का दूध पानी का पानी इस जमीन पे नहीं होगा। दूध का दूध पानी का पानी परमेश्वर के सिंहासन के सामने होगा। उसने हमसे क्या कहा है? Just believe. उसने हमसे क्या कहा है? बस मानो। मुझे ताज्जुब है, मैं <laughs> आउट ऑफ बॉक्स जा रहा हूं, लेकिन आपको बता दूं, मुझे ताज्जुब है, अगर मैं वहां होता, आप वहां होते, तो हम सारे के सारे न्यूज़ रिपोर्टर की तरह एक बाबा को पकड़कर ये पूछते, वो बाबा का नाम क्या है? वो बाबा का नाम है अब्राहम, इब्राहिम। उस बाबा को पूछते, आप सब कुछ छोड़कर। तब तो मूसा ने किताब भी नहीं लिखी थी, नहीं आई थी तभी। सोच के देखिए आप, अब्राहम बाबा को पूछते किस आधार पर एक आवाज को सुनकर अपने बाप के घर को छोड़ दे और जो रास्ता मैं दिखाता हूं वहां चल पड़। रेगिस्तान था वो, ना शॉपिंग मॉल था, ना पानी का कुआं था, ना किसी प्रकार की चाय की टपरी थी, ना किसी प्रकार का एटीएम कार्ड था, ना किसी प्रकार का कोई ट्रांसपोर्ट था, auto, rickshaw, cycle, bus, train, nothing. उसके बावजूद उसने आवाज सुनी, निकल पड़ा। इसको कहते हैं विश्वास, इसको कहते हैं विश्वास। दोस्तों कैसा लग रहा है? तो लिखा है कि पूर्व युग में परमेश्वर ने बाप दादाओं से थोड़ा थोड़ा करके भांति भांति से भविष्यवक्ताओं के द्वारा बातें की और उन्होंने सुना। तो फिर कह देता हूं कि आपके हिसाब से आपको जवाब नहीं मिलेगा। सुनना है सुनो, नहीं तो अपना काम करो, that's it. वचन दो पढ़ने जा रहा हूं। लिखा है कि इन दिनों के अंत में हमसे पुत्र ब्रैकेट में यीशु के द्वारा बातें की।
John the Baptist was the last prophet. वो लास्ट प्रॉफिट है, कान खोल के सुनो। He was the last prophet. कैसे बोल सकते हैं? Because Bible says, क्योंकि Bible कहती है। बाकी यहाँ वहाँ ऐसे वैसे वाले तुरम खान जो भी खुद को सो कॉल्ड कहते हैं, उनकी कोई बकवास हम तवज्जो नहीं देते। Last prophet John the Baptist था, मतलब वही था। बाकी खुद को बनाते रहें, जो बोलना है बोलने दें। You understand? तो पुत्र के द्वारा बातें की। अब पुत्र के द्वारा जो लेखक है क्या कहता सुनो, जिसे उसने यानी पिता ने लिखा है सारी वस्तुओं का वारिस ठहराया, उसी के द्वारा उसने सारी सृष्टि रची है। उत्पत्ति एक एक, जेनेसिस वन वन, आप जब पढ़ते हैं वहां यीशु है, य-, य-, यीशु मसीह, ईसा मसीह, यशुआ वहां आपको मिलेगा। He spoke and things were happened. He spoke and things were there. उसने कहा चीजें हो गई, उसने कहा चीजें हो गई। तो सारी सृष्टि की रचना यीशु के द्वारा हुई है। जब कहा ना सूरज हो, बहुत ध्यान से सुनना और आप अपनी प्रतिक्रिया मुझे देते रहना नीचे फेसबुक और यूट्यूब पे। जब यीशु ने कहा चांद हो, सूरज हो, तो वो हो गए। जब उसने कहा गैलेक्सी हो, अभी हमारा चंद्रयान पर आपका एक, अ, यंत्र भेजा गया है, वहाँ पे क्या है क्या नहीं है, वहाँ पानी है नहीं है, गैस है नहीं है, हवा नहीं है, क्या क्या चीज़ें जांच करने के लिए भेजा गया है। आपको पता है लाखों किलो किलोमीटर का ट्रैवल करने के बाद में वो पृथ्वी के कक्ष से बाहर जाकर वो जब आपका क्या कहते हैं उसको मिल्की वे या फिर, अ, आपका आकाश गंगा जो इतना विशाल है, उसमें सूरज है, चांद है, तारे, उसके चक्कर जब लगा रहा है, सोच के देखिए, ऐसा विशाल, ऐसा विशाल सोलार सिस्टम आपका, उसको यीशु ने कैसे बनाया? मात्र शब्दों से। Can you believe this? Daniel भाई, आप इसको इतना एम्फसाइज क्यों कर रहे हैं? आप इसको इतना तवज्जो या खींच क्यों रहे हैं? वो इसलिए खींच रहा हूं क्योंकि सूरज और चांद और तारे इसको बनाने वाला है यीशु मसीह। मानना है मानो, नहीं मानना है जस्ट लीव। अगर इसको बनाने वाला यीशु है तो सोच के देखिए, जो इनकी पूजा करते हैं, जो इनको कुछ समझकर डर जाते हैं कि आज शनि भारी है, आज ये भारी है, आज, आज तारे ठीक नहीं है, आज हमारा भविष्य ठीक नहीं है, मैं कहता हूं ये सब के सब यीशु के बनाए हुए हैं। अगर आप यीशु के पास आते हैं, यीशु को अपना जीवन देते हैं, तो फिर आपको किसी के बाप से डरने की जरूरत नहीं है। दोस्तों कैसा लग रहा है?
अपनी प्रतिक्रिया देते रहे फेसबुक और यूट्यूब पर। You understand? या तो लिखा है कि उसने सारी चीजों की सृष्टि की है। तो ये रहा आपका सृष्टिकर्ता, ये रहा आपका मसीहा यशुआ। वचन तीन रख रहा हूं। वह ब्रैकेट में यीशु, उसकी ब्रैकेट में पिता, तो इसको ठीक से पढ़ देते हैं, वह उसकी महिमा का प्रकाश और उसके तत्व की छाप है। KJV translation, new KJV in fact कहता है, who being the brightness of his glory and the express image of his presence, his person, माफ करना, his person. तो यीशु कौन है? उसकी महिमा, एक दूसरा उसकी तत्व की छाप है, उसके इमेज, परमेश्वर कैसा दिखता है उसका वो छाप है। कौन? यीशु। फिलिप ने पूछा, यीशु के बारह चेलों में से फिलिप ने पूछा, मुझे पिता को देखना है। आवाज सुन लो, ठीक है क्या? पिता को देखना है, या फट नहीं रहा था ना, मुझे पिता को देखना है। आपको पता है यीशु ने क्या कहा? यीशु ने कहा, जिसने मुझे देखा है उसने पिता को देखा। अब ये वचन को कॉपी कर लो, पता चल जाएगा। जाकिर नाइक, अहमद शेख जो उसका गुरु था, मर चुका है बेचारा, और उसके जाकिर नाइक के जितने भी चेले और उसके जितने चेले और आजकल के सो कॉल्ड जो कहते हैं कि Jesus कैसे God हो सकता है, इनकी बीच बीच में एक दो वीडियो आती रहती है और मेरे व्हाट्सएप पे उसको भेजा जाता है कि देखो ये क्या बकवास चल रहा है। तो कहते हैं, सड़कों के ऊपर बहस करते हुए पाए जाते हैं ये लोग, कहते हैं कि Jesus ने खुद अपने मुंह से क्रिस्टल क्लियर स्टेटमेंट कब दिया कि मैं God हूं और मेरी वर्शिप करो। वाह बेटा, तो मेरा क्वेश्चन है, आपकी जब किताब को तुम पढ़ते हो, जो कि मैं नाम लेना नहीं चाहता हूं, उसको किसने दिया? तुम्हारे हिसाब से गैब्रियल ने दिया। तो गैब्रियल की तुम सुनते हो? <laughs> तो ये गैब्रियल ही था ना जो मरियम के पास आया और उसने कहा कि तू एक कुंवारी है, तू गर्भवती होगी, तुझे एक बेटा होगा, उसका नाम इमैनुअल होगा। इमैनुअल का मतलब क्या पता है? परमेश्वर हमारे साथ, एलोहिम हमारे साथ। तुम नबियों की किताबों पे भरोसा करते हो? ऑफ कोर्स करते हो। तुम प्रॉफिट की किताबों पे भरोसा करते हो? ऑफ कोर्स करते हो। माइनर और मेजर प्रॉफिट की बातों पर भरोसा करते हो? ऑफ कोर्स करते हो। तुम्हारे खुद की भी किताब में लिखा है कि इंजील को पढ़कर ज्ञानी हो जाओ, इंजील को पढ़कर तुमको रास्ता दिखाई देगा, लिखा है ना।
या। <laughs> और अगर इसके बहस में कभी उतरूं और अगर इसके डिबेट में कभी उतरूं तो मैं फाड़ दूँगा फिर, क्योंकि यीशु ने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, और यीशु के बारे में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बहुत बार कहा गया है कि वो खुदा है, वो खुदा है। अरबिक लैंग्वेज में आप God को अल्लाह लिखते हैं, या मैं जानता हूँ इस बात को। तो इस वचन के मुताबिक यीशु वह उसकी एलोहिम की, खुदा की, द ऑलमाइटी God की महिमा का प्रकाश और उसके तत्व की छाप है। Who being the brightness of glory and the express image of his person. अब इसको पढ़िए, लिखा है कि सब वस्तुओं को अपनी सामर्थ्य के वचन से संभालता है। इसका मतलब है कि पूरी की पूरी दुनिया अगर आज टिकी है तो यीशु के शब्द पे टिकी है, यीशु के शब्द पे टिकी है। अब इसको पढ़िए, वह, वह यानी यीशु पापों को धोकर ऊँचे स्थानों पर महिमा महीन के दाहिने जा बैठा। ओके, तो आप यहाँ तक जान गए हैं, सीख लिए हैं। मैं चाहता हूँ कि अब, अब वचन चार से लेकर वचन चौदह तक आपको एक अलग लेवल पे ले जा रहा हूँ, क्योंकि वो ऐसा ही है। तो पहला चित्र देख लीजिएगा, लिखा है अब यहाँ से यानी कि एक का चार से चौदह तक में स्वर्गदूत और यीशु का तुलना, कंपैरिजन आपको मिलेगा। और साथ ही साथ लेखक यीशु को स्वर्गदूत से भी ऊँचा क्यों कहता है उसकी वजह, और इसको पढ़िए, यहूदियों की, यहूदियों के बीच स्वर्गदूतों का एंगल क्यों? जी हाँ, आपने ठीक पढ़ा, स्वर्गदूतों का और यहूदियों के बीच स्वर्गदूत का एंगल क्यों मैं रखने जा रहा हूँ। लिखा है, चित्र देख लीजिएगा और साथ ही साथ जो लिखा है उसको भी पढ़ लीजिएगा कि नब्बे प्रतिशत संदेश स्वर्गदूत लाते थे ओल्ड टेस्टमेंट में, आदम से लेकर जॉन द बैप्टिस्ट तक। ऑफकोर्स उसके आगे भी स्वर्गदूतों का हलचल देखते पढ़ने हमें मिलता है, संदेश लाते थे स्वर्गदूत। तो यहूदियों के हिसाब से ये रहा यहूदी इमेज के हिसाब से समझाने के लिए, यहूदी परमेश्वर के बाद, एलोहिम के बाद अगर किसी को सुनते थे, दर्शन पाते थे, रास्ते पे आगे बढ़ते थे और स्वर्गदूत को सुनते थे, तो वो कहते थे कि परमेश्वर के बाद अगर किसी को इंपॉर्टेंस देना है तो वो स्वर्गदूत है, एंजल्स।
या वचन चार पढ़ने जा रहा हूं। अब फिर कहता हूं, जूइश के चश्मे को लगाकर आपको इसको पढ़ना होगा क्योंकि यहूदियों का यह एंगल था। लिखा है कि स्वर्गदूतों से उतना ही उत्तम ठहरा। अब यीशु की तुलना स्वर्गदूत से इसलिए की जा रही है क्योंकि वहां यहूदी थे। यीशु वो है जिसने फरिश्तों को बनाया है। यीशु वो है जिसने स्वर्गदूतों को पैदा किया है। लेकिन यहां पर तुलना इसलिए करनी पड़ रही है क्योंकि यहूदी स्वर्गदूत को परमेश्वर के बाद ज्यादा तवज्जो देते थे, लेकिन यीशु को जो उनके लिए मसीहा, भविष्यवक्ता, उनके लिए, जबकि वो खुद परमेश्वर है, वो बात अलग है, वो उसको इतना इंपॉर्टेंस नहीं देते थे। तो लेखक उनको समझा रहा है कि स्वर्गदूत ठीक है, लेकिन जिसकी हम बात कर रहे हैं वो स्वर्गदूत से भी उत्तम है। आइए आगे पढ़ते हैं। जितना उसने उससे बड़े पद का वारिस होकर उत्तम नाम पाया। कैसे? पृथ्वी पर आया, क्रूस पर मरा, मुर्दों में से जी उठा। इसलिए वचन पांच, क्योंकि स्वर्गदूतों में से उसने कब किससे कहा? ओल्ड टेस्टमेंट में, न्यू टेस्टमेंट में, कभी भी कहीं भी कब किससे कहा क्या कि तू मेरा पुत्र है, आज तू मुझसे उत्पन्न हुआ। जबकि यीशु के बारे में कहता है कि तू मेरा पुत्र है और तू मुझसे उत्पन्न हुआ है। आत्मिक बातें हैं, बायोलॉजिकल बात नहीं कर रहा हूं, आत्मिक बातें कर रहा हूं, स्पिरिचुअल बातें जो आपको समझना जरूरी है, और जो नहीं समझता टाटा बाय बाय नमस्ते। आगे लाइन कहता है, फिर यह मैं उसका पिता हूंगा और वो मेरा पुत्र होगा। ओल्ड टेस्टमेंट में इसकी भरमार है आपके पास। वचन छह, जब पहलौठे को जगत में फेर लाता है तो कहता है कि परमेश्वर के सब स्वर्गदूत उसे ब्रैकेट में यीशु को दंडवत करें। <laughs> यूहन्ना, माफ करना, प्रकाशित वाक्य की किताब के उन्नीस का दस में, रेवलेशन चैप्टर नाइनटीन वर्स टेन, जानते हो जॉन जो यीशु का डिसाइपल है, स्वर्गदूत के पैर पे जब गिरा तो स्वर्गदूत ने उसको रोका। उसने कहा कि नहीं, मैं तेरी तरह सेवक हूं, मेरा पैर नहीं छूना। और जितने भी ये बाबे बाबे समझते, बाबा बाबे, खास करके पंजाब के अंदर, ये जो तुम सेवकों के पैर छूते ना, छूना बंद करो, ये गलत है। आदर और आराधना में फर्क है। आदर अलग है, आराधना अलग है। आराधना सिर्फ यीशु की होती है, वर्शिप सिर्फ यीशु की होनी चाहिए। तो लिखा है कि परमेश्वर के सब स्वर्गदूत उसे दंडवत करें। वचन सात, स्वर्गदूतों के विषय में यह कहता है, ब्रैकेट में मैंने भजन संहिता एक सौ चार का चार रख दिया हूं, आप बाद में चाहिए तो पॉज करके पढ़ लीजिएगा। स्वर्गदूतों के विषय में कहता है कि वह अपने दूतों को पवन और अपने सेवकों को धधकती आग बनाता है। यह कहां लिखा है? ओल्ड टेस्टमेंट में। लेकिन आपको पता है कुछ पेंटिकॉस्टल और कैरिस्मेटिक और इंडिपेंडेंट वालों ने, आज के सेवकों ने, आज के मसीहों को कहते हैं कि हम आग हैं, आग आग।
<laughs> जबकि यीशु मसीह ने आपको और हमको आग नहीं बनाया, बल्कि उसने आपको और हमको अपना बेटा बनाया है। आग से बपतिस्मा, लूक चैप्टर 12 वर्स 49, मैं चाहता हूं आग अभी लग जाए। जॉन द बैप्टिस्ट कहता है कि वो तुम्हें आग से बपतिस्मा देगा। वो बात कर रहा है नरक की आग की, नॉट दिस आग या पवित्र आत्मा की आग। तुम बहुत गलत सिखाने बैठ गए हो आजकल, जिसको हम मंडे से ठीक करेंगे। तो ये ओल्ड टेस्टामेंट का कॉन्सेप्ट है, इसको उठाकर डॉक्ट्रिन मत बनाया करो। आज बहुत सारे प्रचारकों के मुंह से मैं सुनता हूं, let the fire come, let the fire come, let the fire come. बकवास। आपको बता दूं, बहुत ध्यान से सुनना, अगर सहमत हूं तो अपनी प्रतिक्रिया यूट्यूब और फेसबुक पे दे देना, ठीक है ना। और अगर किसी को नहीं समझ में आ रही है तो डिबेट के लिए मैं वेलकम करता हूं, मंडे से आ जाओ। आपको बता दूं, <laughs> आप और हम ना तो हमें आग की जरूरत है, आपको और हमको ना तो अभिषेक की जरूरत है, आपको हमको ना तो स्वर्गदूत की जरूरत है, आपको हमको ना किसी प्रॉफिट के हाथ रखवाने की जरूरत है, ना बिशप की, ना अपोस्तल की, हमको किसी के चादर और किसी यहूदी के तुरी फूकने की और किसी प्रकार के इज़राइल के तेल की किसी की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके और मेरे अंदर वो परमेश्वर का आत्मा दे दिया गया है जो हमारे साथ रहता है और हमको चलाता है। और पवित्र आत्मा आपके चादर से, तुरी से, तेल से, पानी से, किसी प्रॉफिट के हाथ से और ये सारे चीजों से बढ़कर है। खमा ताली बजाकर प्रभु को धन्यवाद दीजिए। कैसा लग रहा है दोस्तों अभी तक ना? ऐसा कहते कहते लेखक परमेश्वर की, एलोहिम की एक स्टेटमेंट आपके बीच में रखता है। कहता है परंतु पुत्र से कहता है, कहां कहता है वो भी रखूंगा। कहता है पुत्र से कहता है, यानी यीशु से कहता है, हे परमेश्वर, ग्रीक में थियोस, हे परमेश्वर तेरा सिंहासन युगानुयुग रहेगा। अब इसको पढ़िएगा, थियोस उसका स्ट्रॉन्ग है 2316। जब कभी भी ग्रीक में, न्यू टेस्टामेंट में एलोहिम God, जिसको हम कहते हैं ना ऑलमाइटी God, अगर उसका स्ट्रॉन्ग्स यूज किया गया ना तो यही यूज किया गया, थियोस 2316। आप जाके चेक करो। तुम कहते हो ना कि Jesus God कैसे हो सकता है, तो लीजिए, God खुद कह रहा है कि Jesus God है। अब हमें किसी की जरूरत है वो छोड़िए। आप कहते हैं Bible में कहाँ लिखा है, Bible में कहाँ लिखा है, ठीक है ना, Bible को छोड़िए अभी यहाँ पर, लेकिन जो परमेश्वर है ना Bible का, वो खुद कहता है कि मैं खुद कह रहा हूं कि Jesus God है। अब बताओ, इसको कहते हैं खेल खत्म, इसको कहते हैं चैप्टर क्लोज, इसको कहते हैं डिबेट इज ओवर।
<laughs> लिखा है तेरा राज्य का राज्यदंड न्याय का राजदंड है। वचन नौ, तूने धर्म से प्रेम और अधर्म से बैर रखा है, इस कारण परमेश्वर थियोस तेरे परमेश्वर ने, थियोस ने थियोस से, can you believe this? परमेश्वर एलोहिम ने परमेश्वर पुत्र यीशु को थियोस ने थियोस से क्या कहा? देखो, तेरे साथियों कंपेनियंस से बढ़कर हर्ष रूपी तेल से तुझे अभिषेक किया है। इसका मतलब क्या है कि उस वक्त के जितने प्रॉफिट्स थे, उस वक्त के जितने किंग्स थे, उस वक्त के जितने सो कॉल्ड परमेश्वर के लोग थे, जिसको लिखा है तेरे साथियों कंपेनियन से बढ़कर हर्ष रूपी तेल से तेरा अभिषेक किया। तो इसका मतलब है कि यीशु का वो, बहुत ध्यान से सुनना और अपनी पीठ को लेकर खुद को शाबाशी देना, क्योंकि मैं एक ऐसी बात आपके बीच में बोलने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनना। राजा दाऊद का जो अभिषेक हुआ था ना, वो तेल से बढ़कर यशायाह जितने प्रॉफिट हैं, यहां तक कि Daniel और जितने भी प्रॉफिट जो जॉन the Baptist तक थे, उन सब के ऊपर अगर कोई तेल से अभिषेक हुआ है तो यीशु का अभिषेक उससे कहीं बढ़कर तेल से अभिषेक किया गया। वो छोड़ो, जब यीशु का अभिषेक हो रहा था तो उसमें आप थे और आपका अभिषेक हो रहा था, क्योंकि आपकी गिनती मेरी गिनती यीशु के जनरेशन में आती है, यीशु की जीनियोलॉजी में आती है, यीशु के वंशज में आती है या वंशावली में आती है। वाह। <laughs> अब बताओ पंजाब के लोगों, अब बताओ कर्नाटका के लोगों, अब बताओ महाराष्ट्र के लोगों, अब बताओ मुंबई कर के लोगों, अब बताओ अफ्रीका अमेरिका यूरोप वालों, तुमको किसका तेल चाहिए? उस बॉटल का जो पादरी लेकर घूम रहा है, दो सौ, तीन सौ, पांच सौ, हजार रुपए में बेच रहा है आपको, वो आपको तेल चाहिए या हर्ष रूपी तेल जो यीशु का अभिषेक किया गया है? क्योंकि जब यीशु के साथ जो होता है वो आपके साथ होता है। जब यीशु मर रहा था तो उसमें आप मर रहे थे, जब यीशु को माफी मिल रही थी पिता की ओर से, वो उत्तम स्थान मिल रहा था तो आपको मिल रहा था। जब आदम के साथ हो रहा था बगीचे में तो आपके साथ हो रहा था। तो जो नेगेटिव हुआ आदम के साथ वो आपके साथ हो सकता है, तो जो पॉजिटिव यीशु के साथ हो रहा है आपके साथ क्यों नहीं होगा? बताइए। तो लाइन लगाना बंद करो पादरियों के पीछे। Daniel भाई, तीन दिन का महा कन्वेंशन है, वहां पे बड़ा दाढ़ी वाला बाबा आ रहा है। दाढ़ी वाला बाबा समझ गए? हाँ, <laughs> वो वहां पे आ रहा है, वो अपना हाथ रखेगा, रबा रबा शबा शबा लबा लबा सिकंदरा बांद्रा, आप समझ रहे हैं, ये सब बोलकर हम पर हाथ रखेगा, हम नीचे गिरेंगे। हे मेरे भाई, ये तमाशा ये Daniel Raj बीस साल से देख रहा है, बीस साल से देख रहा है। और किस किस का बड़ा बड़ा हाथ, सफेद कोट वाला, काला कोट वाला, पीला कोट वाला, नीला कोट वाला, ऐसा वाला, वैसा वाला, पैसा वाला, इन सबको ये आदमी देख चुका है। दूसरे शब्दों में इनके बीच में उठ बैठ चुका है। पचास बार गिरते हैं लोग, औरतें गिरती है, बच्चे गिरते हैं, जवान गिरते हैं, सब गिरते हैं, लेकिन स्थिति वही है। कभी यहां गिरते हैं तो कभी वहां गिरते हैं, और ऐसे गिरते हैं तो इनका नाम क्या रखे कि कितना गिरा हुआ है, बताइए।
दोस्तों, कैसा लग रहा है? <laughs> यीशु का हर्ष रूपी तेल से अगर अभिषेक हुआ है तो उसी दिन आपका भी हुआ है। मुझे किसी रेवरेंड अपोस्टल, प्रॉफिट, बिशप का सर पर, अपने सर पर हाथ रखवाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यीशु का हाथ आपके और मेरे ऊपर आ चुका है। क्या बात है। वचन 10 लिखा है, और यह कि हे प्रभु, यीशु को कहता है, हे प्रभु, आदि में तूने पृथ्वी की नींव डाली। यीशु ने आदि में पृथ्वी की नींव डाली और स्वर्ग तेरे, ब्रैकेट में यीशु, हाथों की कारीगरी है। तो स्वर्ग किसकी कारीगरी है? यीशु की। पृथ्वी की किसकी कारीगरी है? यीशु की। पृथ्वी पे एक एक चीज जो बनी है किसने बनाई? यीशु ने। यह वचन कह रहा है। 10 वचन को फिर पढ़ लीजिएगा। यह, यह कि हे प्रभु, आदि में तूने पृथ्वी की नींव डाली, स्वर्ग तेरे हाथों की कारीगरी है। वाह <laughs> दोस्तों, कैसा लग रहा है? बात समझ में आ रही है? अब आपको यीशु का वैल्यू पता चल रहा है, Jesus का वैल्यू पता चल रहा है। दुष्ट आत्माएं, याकूब की किताब दो का उन्नीस, the book of James chapter two verse nineteen लिखा है कि दुष्ट आत्माएं थरथराती हैं, कांपती हैं। लूसीफर को पता है कि यीशु कौन है। लूसीफर को पता है कि यीशु कौन है। लगे हाथ और एक बात बता दूं, किसी बाबा, किसी मौलाना, किसी पादरी या किसी पास्टर के पीछे तेल पानी रुमाल कपड़े के चक्कर में पैसे लाखों रुपए खर्च करते भागते मत बैठिए। ये सब बंद करो। तुमको सच्चा परमेश्वर यहां से मिल जाएगा, इस पुस्तक से मिल जाएगा। सच्चा परमेश्वर कभी लकड़ी नहीं हो सकता, सच्चा परमेश्वर कभी पत्थर नहीं हो सकता, सच्चा परमेश्वर कभी चीजें नहीं हो सकता, सच्चा परमेश्वर सूरज चांद तारे आकाश और स्वर्ग और पृथ्वी पानी पहाड़ पेड़ नहीं, ये सबको बनाने वाला परमेश्वर हो सकता है। जीव जंतु आकाश के पक्षी इंसान, नेवर नेवर। तो इनके पीछे भागना बंद करो, यीशु के पीछे चलना शुरू करो। वचन 11, वे तो नाश हो जाएंगे परंतु तू बना रहेगा। सब नाश होगा, आकाश पृथ्वी सब नाश होंगे, लेकिन यीशु कभी नाश नहीं होगा। और वे सब पवित्र, वे सब वस-, वस्त्र की नाई पुराने हो जाएंगे।
वे सब वस्त्र की नाई पुराने हो जाएंगे। वचन बारह, तू उन्हें चादर की नाई लपेटेगा, वे वस्त्र की नाई बदल जाएंगे, पर तू वही है, तेरे वर्षों का अंत ना होगा। अगर यीशु प्रॉफिट है, यीशु कोई नबी है, अगर यीशु इंसान है, तो ऐसी बातें किसके लिए लिखी जाती है? सिर्फ और सिर्फ ऑलमाइटी God के लिए, सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर के लिए ये सारी बातें। वचन तेरह, स्वर्गदूतों में से उसने पिता ने किससे कब कहा, तू मेरा दाहिने हाथ में बैठ, तू मेरे दाहिने हाथ में बैठ, जबकि मैं तेरे बैरियों को तेरे पांव के नीचे की पीड़ी ना कर दूं। क्या ये सब सेवा टहल करने वाली आत्माएं नहीं जो उद्धार पाने वालों के लिए सेवा करने को भेजी जाती हैं? परमेश्वर ने कब कहा किसी स्वर्गदूत से, माइकल से, गैब्रियल से, किससे कब कहा कि तू मेरा बेटा है? नेवर। कब किससे कहा कि दाहिने हाथ बैठ? किसी से नहीं, सिर्फ यीशु से। दोस्तों कैसा लगा? चैप्टर टू अगले हफ्ते सीखेंगे हम।